बिस्मिल्ला रिमाने रहीम तो हम क्लास शुरू कर रहे हैं अपनी जुमेट्री की सही है? देखिए हम हो सकता है इसको छे या आठ क्लासिज में हम पढ़ाएं आपको ये सारी जुमेट्री तो बिलकुल स्टार्ट से हम करेंगे शुरू और देखेंगे जहां तक हम जा सकते हैं वैसे तो जुमेट्री बहुत बड़ा इल्म है ठीक है? और आप अभी पांच्वी से लेके दस्वी जमात तक के स्टूडेंट हो तो बहुत सारी बाते हैं आपके फोकस से और आपके दायरे से बाहर की है तो जो आपके दायरे के अंदर अंदर आती है हम कोशिश करेंगे कि ये साथ या आट लेक्णर में हम आपको जो है वो सेशन में आपको जितनी बाते सिखा सकते हैं सिखा देंगे अच्छा अब सवाल यह है कि ये जुमेट्री है क्या? ये दो लवज हैं एक जियो और एक मैट्री ठीक है जियो का मतलब जमीन और मैट्री का मतलब नापना सही है तो जब शुरू में मैथ पर काम कर रहे थी लोग तो वो दर असल जमीन को नापने और जमीन के फासले और जमीन के रेडियस ठीक है और जमीन के एक जगा से दूसी जगा का फासला ये नापने के लिए दर असल इस्तिमाल करते थे जिमेट्री को तो इसलिए एक इल्म उनों ने बनाया जिसका नाम रखा जियोमेट्री ठीक है अच्छा जिमेट्री मैथ की एक शाख है ठीक है इसमें आप चीजों को नापते हैं ठीक है और जो खास किसम की शकलें होती है आप जिस दुनिया में रह रहे हैं उसमें बहुत सारी शकलें आप बहुत सारी शेप्स आप का सामना आता है ठीक है उन शेप्स को कैसे परकते हैं कैसे नापते हैं और उनको कैसे हैंडिल किया जाता है ये मौजु है Geometry का ठीक है Geometry में आगे जाके जब आप Triangle को पढ़ेंगे तो Triangle खुद एक बहुत बड़ा इल्म हो गया है ठीक है तो Geometry को फिर Convert कर देते हैं Trignometry में यहनि जब आप Geometry पढ़ रहे हैं Geometry में जैसी Triangle आएगी ट्राइंगे लिए बहुत बड़ा इल्म हो जाएगा ठीक है तो उसको फिर आप एक नई शाक बना देते हैं जिसका नाम क्या रखते हैं ट्रिग्नोमेट्री सही है अच्छा मजीर आगे जाएंगे तो यह जमेट्री एक और ब्रांच में तबदिल हो जाएगी जिसे बोलेंगे को आडिनेट जमेट्री सही हम इसको इसका भी तारूफ आपको करा देंगे ग्राफ जब आपको समझाएंगे यहाँ पर तो उसमें बता देंगे कि जमेट्री को आप coordinate geometry से कैसे समझते हैं तो सबसे पहले ये मैंने बनाया है एक dot क्या बनाया है एक dot इसको आप English में कहते है dot और उर्दू में कहते है नुक्ता सही है यहां से हमें start कर रहे है ठीक है नुक्ता क्या होता है ऐसी शकल जिसकी ना गोलाई हो ना मोटाई हो लेकिन वो हो ऐसी शकल जिसकी ना मोटाई हो ना गोलाई हो लेकिन वो हो ऐसी imaginary शकल इसको आप क्या बोलते हैं नुक्ता या डॉट समझ मैं है रही बात आपको अच्छा डॉट से अगर बहुत सारे डॉट्स मिला दिये जाए ऐसे ही है ना बहुत सारे डॉट्स मिला दिये जाए तो अब बन जाती है लाइन डॉट्स का जो मजमुवा है सारे dots को एक दूसरे के साथ जोड जोड के सीधा बिलकुल रखा जाए तो क्या बन जाती है एक line एक line की सही तारीफ ये होगी अगर मैं ये एक page लो और इस page को मोड़ कर ऐसे रबा लो ठीक है तो आपके सामने क्या जाएगी ये क्या है एक line ना इसकी मोटाई है ठीक है ना इसकी चोडाई है ना इसकी गोलाई है बस सिर्फ क्या है लंबाई है और ये दरहसल बहुत सारे छोटे छोटे dots से मिलकर बनी है ये बात आपके समझना आ गई Line के बारे में आपको ये बात समझनी है कि ना इसकी गोलाई होती है ना चौडाई होती है ना मोटाई होती है सिरफ क्या होती है लंबाई होती है इसको हम क्या बोलते है Line ठीक है और ये straight line है सीधी line है clear होगे बात आपको Good अच्छा अब लाइनों से मिलकर शेप बनते हैं मुक्तलिफ किस्म की जो शकलें बनती हैं वो लाइनों से मिलकर बनती हैं अभी हम बात कर रहे हैं इस्ट्रेट लाइन की तो इस्ट्रेट लाइन को मिलाकर एक शेप ये बना सकते हैं आप इस शेप को आप कहते हैं रेक्टेंगल ये लाइनों से मिलके बनी है इसी तरीके से लाइनों तीन लाइनों को मिला दे तो ये एक शेप बन गए इसको आप कहते हैं ट्राइंगल सही है अगर आप चारो लाइने बिलकुल बराबर रख ले तो इसको आप कहते हैं स्कॉर ठीके यह तो जो शेप होते हैं वो दरअसल मुख्तलिफ स्ट्रेट लाइन को मिला कर आप शेप بनाते हैं अच्छा फिर कुछ लाइन स्ट्रेट नहीं होती बल्यों कर्व होती है कैसे होती है? कर्व ठीक है, तो कर्व लाइन से भी शेप बनते हैं जैसे सर्कल ये क्या है, सर्कल ये स्ट्रेट लाइन से नहीं बना है बलकर ये किस से बना है, कर्व से बना है ठीक है, इसी तरीक से ओवल भी होता है, ओवल ये तो सर्कल हो गया लेकिन ये सर्किल नहीं है ये क्या है ओवल है ठीक है जैसे अंडा होता है हमारा ओवल तो ये जो आप शेप देख रहे हैं ये स्ट्रेट लाइन से मिलकर बनने वाली शेप हैं और ये जो दो आप shapes देख रहा है ये curve से मिलकर curve line से मिलकर बनने वाली shapes है हम आज की class में ये जो shape है rectangle इसके बारे में थोड़ा सा study करेंगे rectangle क्या होता है rectangle से पहले जब दो लाइने आपस में मिलती हैं तो जिस नुक्ते पे मिलती हैं दो लाइने जैसे एक लाइन तो ये रही और एक लाइन ये रही ये दोनो लाइने एक नुक्ते पर आपस में मिल रही है ठीक है? इन दोनो लाइनों के दर्मियान जो gap होता है उस gap को आप कहते हैं angle उस gap को क्या कहते है angle ठीक है दो line के दरमियन जो आपको gap मिल रहा है अच्छा ये ज्यादा होगा तो फिर ऐसे होगा ज्यादा खुल गई हमने बोला वह angle ज्यादा है एक तो मैंने ये दो line ये बनाई है और एक दो line में ये बनाई है कि इन दो line के दरमियन angle छोटा है इस दो line के दरमियन angle छोटा है और इन दो line के दरमियन angle बड़ा है ये समझ मैं आरी बत आपको दो line के दरमियन जो gap होता उसे आप क्या बोलते है angle अच्छा अब ये दो लाइने, ऐसे सोचें आप, एक ये जमीन है और एक ये दिवार है जो सीधी खड़ी है